हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप अपने घरों में होंगे, स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरीके से दूध एक इम्यूनिटी बूस्टर का काम करता है। और आज का दिन यानी 26 नवंबर है national milk day.
वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
ये हैं Dr Verghese Kurien. Verghese Kurien को भारत में श्वेत क्रांति का जनक कहा जाता है। इनका जन्म 26 नवंबर को हुआ था और इसी दिन को हर साल देश भर में राष्ट्रीय दुग्ध दिवस यानी national milk day के रूप में मनाया जाता है। दूध हमारे शरीर के लिए बेहद ज़रूरी चीज़ है। दूध में कई पोषक तत्व होने के साथ ही vitamin A, vitamin D, vitamin B twelve, iron, calcium, magnesium, zinc, phosphorus, iodine, potassium, folates, protein आदि तत्व पाए जाते हैं। साथ ही दूध हमारे शरीर के तमाम रोगों को भी नष्ट करता है। ये हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करने में मदद करता है। दूध हमें जानवरों से मिलने वाला प्रोडक्ट है। यह कई प्रकार के जानवरों से मिलता है, जिसमें गाय सबसे महत्वपूर्ण जानवर है जिससे हमें दूध प्राप्त होता है। यह दिन भारतीय डेयरी एसोसिएशन ने साल 2014 में पहली बार मनाने की पहल की थी। विश्व दुग्ध दिवस संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर साल 1 जून को मनाया जाता है। पहला राष्ट्रीय दुग्ध दिवस 26 नवंबर 2014 को मनाया गया था। इस दिन 22 राज्यों के विभिन्न दुग्ध उत्पादकों ने हिस्सा लिया था। आज देश भर में बड़े स्तर पर दूध का व्यापार किया जाता है। भारत ने इसमें अपना एक अलग ही मुकाम हासिल किया है और यह सब कुछ संभव हो पाया है Dr Verghese Kurien के अथक प्रयासों से। Verghese Kurien का जन्म 26 नवंबर को 1921 को केरल के कोझिकोड में एक सीरियाई ईसाई परिवार में हुआ था। उन्होंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग में पढ़ाई की थी। इसके बाद उन्हें डेयरी में पढ़ाई के लिए भारत सरकार ने स्कॉलरशिप दी। यहीं से उन्होंने डेयरी की दुनिया में कदम रखा। साल उन्नीस सौ उनचास की बात है जब सरकार ने उन्हें आनंद में एक डेयरी में काम करने के लिए भेजा, लेकिन मन न लगने की वजह से वे अपनी सरकारी नौकरी छोड़ने वाले थे। तभी त्रिभुवन दास पटेल ने उन्हें रोक लिया। इसके बाद त्रिभुवन दास पटेल और कुरियन ने साथ मिलकर Kerala district cooperative milk producer union के तहत मिल्क कोऑपरेटिव मूवमेंट की शुरुआत की, जिसे आज Amul के नाम से जाना जाता है।
Amul आज पूरे विश्व भर में विख्यात कंपनी है जो दूध को लोगों तक पहुंचाती है। आज दुनिया Verghese Kurien को milkman के नाम से याद करती है। भारत सरकार ने उन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया है। इसके अलावा उन्हें फ्रांस के कृषि मंत्रालय ने ऑर्डर ऑफ एग्रीकल्चर मेरिट से भी नवाजा है। उन्हें रेमन मैग्सेसे अवार्ड भी मिल चुका है। राष्ट्रीय दूध दिवस मनाने का मुख्य उद्देश्य क्या हो सकता है? राष्ट्रीय दुग्ध दिवस दूध और दूध उद्योग से संबंधित गतिविधियों के प्रचार एवं लोगों में आजीवन दूध एवं दूध उत्पादों के महत्व के बारे में जागरूकता पैदा करने हेतु दुग्ध दिवस मनाने का प्रयास किया गया। क्योंकि बहुत सारे लोगों के बीच में यह मिथ भरा हुआ है कि दूध सभी गुणों से संपन्न नहीं होता है। मिथ को तोड़ने के लिए और जागरूकता फैलाने के लिए राष्ट्रीय दूध दिवस मनाया जाना उपयोगी समझा गया। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। इससे मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाएगा। Thanks for watching and thanks for giving your valuable comment. Please insist your kids to have milk daily because it will make them mentally and physically strong to do their work.